नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर भावेश। आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि impotency, नपुंसकता, ठीक, impotency नपुंसकता को ठीक करना, क्या ठीक कर सकते हैं? जिसको नपुंसकता पहले कभी नहीं थी, अचानक से आ गई, या नपुंसकता ऐसे उनको लग रहा है, या उनकी फैमिली हिस्ट्री हो, उनको impotency वाली समस्या हो, तो उनको डर लग रहा है कि कहीं मुझे आगे जाके नपुंसकता ना हो जाए। इस प्रकार की समस्याओं को ठीक करने के लिए, अचानक से कभी ठीक नहीं होगी, इसको ठीक करने के लिए आपको दो बेस्ट इंपॉर्टेंट फूड्स बताऊंगा मैं। इन फूड्स को आप लेते हैं, कैसे लेना है वो बताऊंगा, कब तक लेना है वो भी बताऊंगा, और इनको लेने से क्या फ़ायदे आपको होने ये बताऊंगा, ठीक है। क्योंकि यदि आपकी सेक्सुअल लाइफ ख़राब है, आपके लिंग में किसी प्रकार की ताकत नहीं है, डिज़ायर नहीं है, डिज़ायर होने के बाद भी ताकत नहीं है, तो इससे पुरुष बहुत अधिक परेशान रहता है, बहुत अधिक डिस्टर्ब रहता है, इरिटेशन रहता है, चिड़चिड़ापन रहता है, काम में मन नहीं लगता है, उसकी जो लाइफ है ऐसा लगता है कि लाइफ में कुछ बचा ही नहीं है, और कई बार इससे वो डिप्रेशन की ओर चला जाता है। तो ये बहुत बड़ी समस्या है, पुरुषों में होती है। बहुत सारे पेशेंट क्लिनिकल प्रैक्टिस में आते हैं, मैं देखता हूँ साइकोलॉजिकली परेशान होते हैं, डिप्रेस्ड हो जाते हैं। तो उनकी समस्या को दूर करने के लिए दो बेस्ट Indian Foods मैं बताने वाला हूँ, जिनका यदि उपयोग लगातार आप तीन महीने करते हैं, छः महीने करते हैं, तो आपको इसमें बहुत अधिक लाभ मिलेगा। चमत्कार नहीं होगा, आपको रेगुलर लेंगे तो आपको फ़ायदा मिलेगा। दवाएं आपने जितना रेगुलर ली उससे उसके बराबर यदि आपने दो food भी ले लिया तो मुझे लगता है दवाओं से अच्छा रिजल्ट आपको इसमें मिल जाएगा, ठीक है। तो क्या करना है इसमें, सबसे पहले हम बात करेंगे अश्वगंधा। अश्वगंधा इंडियन जिनसेंग हम जिसे बोल सकते हैं, या अश्वगंधा बहुत लोग सुने हैं, बहुत ही अच्छा होता है। अश्वगंधा जो होता है उसमें एक इम्पॉर्टेंट टाइप के फाइटोन्यूट्रिएंट्स होते हैं जो आपकी बॉडी में जब अश्वगंधा जाता है तो ये आपकी बॉडी में जाकर बॉडी में जाकर आपकी बॉडी में जो आ, कहना चाहिए नेगेटिव हार्मोन्स होते हैं, इसका नाम होता है कॉर्टिसोल नाम का हार्मोन होता है। यदि आप प्रॉप यदि आपकी बॉडी स्ट्रेस से गुजरती है स्ट्रेस से गुजरती है तो आपकी बॉडी में एक कॉर्टिसोल नाम का हार्मोन बढ़ जाता है, और वो हार्मोन क्या करता है, impotency को बढ़ाता है या impotency की ओर आपको ले जाता है या impotency बना के रखता है। तो जब आप अश्वगंधा लेते हैं तो वो क्या करता है, आपकी बॉडी के जो कॉर्टिसोल नाम का हार्मोन है जो आपका आ, जो डिप्रेशन वाला जो हार्मोन है उसे वो न्यूट्रलाइज करता है, ठीक है। आपकी बॉडी में पॉजिटिव थॉट्स को बढ़ाता है, आपकी जो जीने की जो जिज्ञासा है उसको इम्प्रूव करता है अश्वगंधा, ठीक है। ये बूस्ट करता है क्या, लिबिडो को, सेक्स की डिज़ायर को बढ़ाता है, सेक्सुअल परफॉर्मेंस को बढ़ाता है और लिंग में कड़कपन भी लेके आता है, ठीक है। तो ये अश्वगंधा आप ले सकते हैं, बहुत अधिक फ़ायदेमंद है। लेकिन अश्वगंधा आपको कैसे लेना, अश्वगंधा मार्केट में पाउडर के फॉर्म में है, कैप्सूल के फॉर्म में है एंड लिक्विड फॉर्म में भी अवेलेबल होता है, ठीक है। तो यदि आप इसको पाउडर के फॉर्म में लेते हैं, कोई सा भी आप पाउडर के फॉर्म में लेते हैं, तो एक से दो चम्मच, एक से दो चम्मच आपको अश्वगंधा पाउडर लेना है, ठीक है। गुनगुना या गर्म दूध लेना है, ठीक है, या दूध नहीं है तो आपको गर्म पानी लेना है, ठीक है। ये आप ले सकते हैं सौ एम एल और दो सौ एम एल भी ले सकते हैं। सौ एम एल दूध ले लें या दो सौ एम एल दूध ले लें, मतलब एक गिलास दूध की बात कर रहे हैं हम लोग, या हम एक गिलास पानी या सौ एम एल पानी की बात करते हैं, गुनगुना होना चाहिए। उसमें आप थोड़ा सा क्या डाल दीजिए, हनी डाल दीजिए, मतलब हनी मतलब शहद डाल दीजिए, ठीक है। तो आपको एक से दो चम्मच क्या लेना है, अश्वगंधा पाउडर लेना है। दूसरा आपको एक गिलास दूध गर्म या एक गिलास गर्म पानी लेना है, दूध नहीं तो पानी ले लीजिए, उसमें आप थोड़ी सी शहद डाल दीजिए, ठीक है। और इसको आपको डेली लेना है, ठीक है। कब लेना है आपको, लेने का दो तरीका है, मॉर्निंग में ले सकते हैं और रात में सोने से पहले ले सकते हैं। मॉर्निंग में ले लीजिए या रात में सोने से पहले लीजिए, लेकिन मेरे अनुसार तो बेस्ट टाइम है रात में सोने से पहले आपको लेना है। इसको आप इस तरीके से ले सकते हैं, बहुत अधिक फ़ायदेमंद होता है, बहुत ही अधिक इफेक्टिव होता है, ठीक है। इस तरीके से आप ले सकते हैं। इसके अलावा मैं आपको बता दूं, अश्वगंधा जो है होम्योपैथी में मदर टिंचर, लिक्विड एक्सट्रैक्ट की बात करें, मदर टिंचर के फॉर्म में भी आता है। यदि आप पाउडर फॉर्म में नहीं ले पा रहे हैं तो मदर टिंचर लिक्विड फॉर्म में भी आता है, जिसकी 30 बूंद सुबह आधा कप पानी में और 30 बूंद शाम को आधा कप पानी में आप ले सकते हैं। 30 बूंद सुबह आधा कप पानी में, 30 बूंद शाम को आधा कप पानी में जर्मन कंपनी का आप ले आइए और इसको रोज़ाना लीजिए, जो आपकी बॉडी में जाएगा, आपकी जो impotency है, नपुंसकता, उसको दूर करने में हेल्प करेगा, ठीक है। तो ये अश्वगंधा Indian Food है, बहुत ही इजीली इंडिया में मिल जाता है। लेकिन हम बात करते हैं, ठीक है, आप बोलेंगे ड्रम स्टिक बोलेंगे या मोरिंगा बोलेंगे, ठीक है। फली आती है, ऐसी लंबी लंबी सी हरे रंग की फली आती है, बहुत ही बहुत ही अधिक फ़ायदेमंद होती है, ठीक है। ट्रेडिशनल मेडिसिन के रूप में पुराने ज़माने में इसका यूज़ होता है, होते आ रहा है। बहुत ही इफ़ेक्टिव दवा है जो सेक्सुअल डिज़ायर को बढ़ाती है, सेक्सुअल स्टेमिना को बढ़ाती है, erectile dysfunction को, मतलब जो टाइमिंग है उसको बढ़ाती है और कहीं ना कहीं आपकी impotency को ठीक करने में बहुत अधिक फ़ायदेमंद होती है। ठीक है, तो ये आपको इसको जो मार्केट में आपको सब्जी के फॉर्म में आपको इसको ले सकते हैं, आपको सब्जी के फॉर्म में ले लीजिए इसको, हफ्ते में 2 से 3 बार इसकी सब्जी खा लीजिए। ठीक है, कई बार क्या होता है इसकी पत्तियां आप ले सकते हैं, पत्ती और पानी को साथ में मिला लें और इसको उबाल लें और उबाल कर छान लें और छान के इसका सूप या जूस बनाकर भी आप पी सकते हैं। ठीक है, तो एक गिलास मतलब आप, आप क्या करें कि एक गिलास पानी आप ले लें और उसमें आप डाल दें पत्तियां, कुछ 8 से 10 पत्ती डाल दें और उसको उबाल लें। उबाल कर ऐसा करें कि जो 200 एम एल पानी है वो 100 एम एल पानी में कन्वर्ट हो जाए और उसके बाद उसको छान कर उसको आप पी लें, तो उससे भी आपको बहुत अधिक लाभ मिलेगा। ठीक है, तो ये आप ले सकते हैं। और इम्पोर्टेंटली बता दूं, यदि आप ये नहीं कर पा रहे हैं तो होम्योपैथी में इसका मदर टिंचर आता है। होम्योपैथी में इसका मदर टिंचर आता है, बस मदर टिंचर आपको पूरा बना बनाया मिलेगा, आपको लाना है। 30 बूंद सुबह, 30 बूंद शाम, आधा कप पानी में, 30 बूंद सुबह, 30 बूंद शाम, आधा कप पानी में आप लगातार इसको ले सकते हैं। तो अश्वगंधा का मदर टिंचर आता है और इसका भी मोरिंगा का जो है मदर टिंचर आता है। दोनों मदर टिंचर को आप साथ में यूज़ कर सकते हैं, लेकिन दोनों को अलग-अलग आपको लेना है, सुबह शाम लेना है, या फिर आप टैबलेट फॉर्म में अदर अश्वगंधा ले लीजिए, या फिर इसको सब्जी के फॉर्म में, जो मोरिंगा जो है इसको सब्जी के फॉर्म में ले लीजिए, या उसकी पत्ती का जूस या सूप बना के पी लीजिए। जूस या सूप बनाना थोड़ा मुश्किल है, इसलिए आप मदर टिंचर फॉर्म में ले आइए, बहुत ही इफेक्टिव है। दोनों को कम से कम 3 महीने उपयोग करें और अपनी समस्या को, अपनी impotency को ठीक करें। इसके बावजूद भी आपकी समस्या ठीक नहीं होती है तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, दिए गए नंबर पर सलाह ले सकते हैं और अपनी impotency को ठीक कर सकते हैं। इसके अलावा और कोई समस्या हो, सेक्सुअल डिज़ायर कम हो गई हो, स्पर्म काउंट कम हो गया, टेस्टोस्टेरोन कम हो गया हो, उसको भी इम्प्रूव करने के लिए बेस्ट होम्योपैथिक मेडिसिन होती हैं जिनका उपयोग करके आप अपनी समस्या को दूर कर सकते हैं। नमस्कार।